Hello welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बनाने वाले हैं OnePlus 5T। दरअसल ये फ़ोन में प्रॉब्लम ऐसा है, ये फ़ोन ऑन नहीं हो पा रहा है और हमने इसे चार्जिंग पे जब इसकी रीडिंग चेक करी तो ये ले रहा है one point zero point one, zero point one current ले रहा है। और हमने इसकी बैटरी भी चेक करी तो बैटरी भी 3.8 के ऊपर है। तो हमने फटाफट मदरबोर्ड ओपन कर लिया, शील्ड भी निकाल लिया। अब आ जाती है बारी हमारा रोम आईसी उतारने की। ये रोम आईसी उतार चुका है हमने। अब उतारेंगे इसके बाद सबसे पहले हम कटिंग कर लेंगे और इसके बाद उतारेंगे हम मेन प्रोसेसर अपना। तो थोड़ा पेस्ट लगा देते हैं हम और उसके बाद हम हिट मारेंगे। तो देख लीजिए ऊपर का शॉर्ट अब मेल्ट होने लगा है, तो इसका मतलब हमारा सीपीयू अच्छा खासा गर्म हो चुका है। तो अब हम धीरे धीरे नीचे से ब्लेड डालेंगे, देख लीजिए, और एकदम आराम से डालना, कोई घाई नहीं करनी है, धीरे धीरे ब्लेड डालना है। देख लीजिए हमारा प्रोसेसर जो है वो उड़ चुका है। अब ये जगह पूरी क्लीन कर लेनी है। और ये जो ब्लैक ग्लू पेस्ट है जो जो रहता है बहुत बेकार रहता है, सफाई करने में बहुत ज़्यादा तकलीफ जाती है। तो देख लीजिए बस ये क्लीन होने ही वाला है, ये हमारा क्लीन हो चुका है मदरबोर्ड। अब आ जाती है बारी हमारे सीपीयू की। तो ये सीपीयू को भी पूरा ऊपर से भी हम क्लीन कर रहे हैं, फिर उसके बाद नीचे से करेंगे। देख लीजिए ऊपर से हमारा सीपीयू क्लीन हो चुका है। अब बारी आ जाती है नीचे से हम ये जो ग्लू है इसे कट कर देंगे। तो ये कट आराम से करना है हमें, कंपोनेंट ख़राब नहीं होनी चाहिए। तो ये कंपोनेंट हमारे यहाँ से निकल चुका है, तो हमने पूरे कंपोनेंट बाहर निकाल लिया है और एक कंपोनेंट टूट चुका है। तो हम ये तीन कंपोनेंट प्रॉपर लगा देंगे सीपीयू के। अगर ये कंपोनेंट लगे नहीं रहे तो हमारे सेट में जो है कई बार प्रॉब्लम आ जाता है, फ़ोन रिस्टार्ट होता है या तो फिर कैमरा ऑन नहीं होता है या फ़ोन हैंग होने लग जाता है, ऐसे इशू आ जाते हैं। तो ये कंपोनेंट रहने ज़रूरी है। तो ये तीनों कंपोनेंट हम यहाँ लगा देते हैं और फटाफट सीपीयू रिवॉल्व कर लेते हैं। तो ये सीपीयू रिवॉल्व हो चुका है। अब हमारा हमारी बारी आ जाती है अब सीपीयू लगाने की। तो आईसी का नॉइज़ जहाँ है वहीं रखना है। हमारा नीचे साइड नॉइज़ था तो हमने आईसी का नॉइज़ जो है नीचे साइड रखा है। तो अभी हिट मारना चालू कर दिया है। तो धीरे धीरे हमारा जो पेस्ट है वो बाहर आने लगा है सीपीयू में से। तो इसका मतलब ये जो सीपीयू है हमारा बैठ चुका है। तो अब बारी आ जाती है हमारी रोम रिबॉल करने की। तो अभी हम फटाफट रोम आईसी जो है वो रिबॉल कर लेते हैं। उससे पहले हम देख लेते हैं हमारा जो प्रोसेसर है वो कनेक्ट हो रहा है कि नहीं। पीसी से देख लीजिए, पीसी से हमारा पोर्ट बन चुका है, पीसी से कनेक्ट हो रहा है। तो अब बारी आ जाती है हमारी वापस रोम आईसी रिबॉल करने की। तो ये हमने पीपीटी लगाया और इसे हिट मारा और बॉल एकदम इक्वल बननी चाहिए एक जैसे। तो हम एक बार और फिर से कटिंग कर देते हैं और एक बार और फिर पीपीटी लगा के हिट मार देते हैं। तो ये देख लीजिए बॉल हमारे परफेक्ट बन चुके हैं। तो बस एक पे बार पेस्ट लगा के और हिट इसलिए मार दे रहे हैं कि बॉल ज़्यादा हमारे लिख लेना यानी प्रॉपर रहेगी बॉल। तो ये हमारी आईसी बन चुकी है, लेकिन यहाँ पे कुछ डैमेज दिख रहा है तो हम यहाँ पे यूवी ग्लू लगा देंगे और इसे यूवी लाइट की मदद से सुखा देंगे। तो ये हमारा सूख चुका है। अब बारी आ जाती है हमारे को वापस पेस्ट लगा के हिट मारने की और मदरबोर्ड में आईसी फिट करने की। तो देख लीजिए आईसी का नॉइज़ इसका भी नीचे ही रखना है हमें। आईसी का नॉइज़ एक जैसे इसलिए रखना है नीचे क्योंकि आईसी जब हम लगाएंगे तो नॉइज़ दोनों की नीचे साइड ही चाहिए। तो देख लीजिए बस रोम आईसी बैठ चुकी है, देख लीजिए रोम आईसी बैठ चुकी है हमारी। तो हम हल्का सा इसे हिला के भी देख लेते हैं। तो ये देख लीजिए बैठ चुकी है, रोम आईसी हिल रही है प्रॉपर। तो अब मदरबोर्ड हमारा ठंडा हो चुका है, अब आ जाती है बारी mobile phone टेस्ट करने की। तो ये हम फटाफट पूरे कैमरे लगा लेते हैं और फ़ोन ऑन कर लेते हैं। तो अगर आपको भी कोई फ़ोन रिपेयर के लिए भेजना है तो ये जो नीचे दिया हुआ नंबर है आप इस पर कांटेक्ट ज़रूर कीजिए। आपके पास मॉडल कोई भी रहे, आप हमारे यहाँ फ़ोन इसी तरीके से रिपेयर किए जाते हैं। तो बस हमारा फ़ोन आगे बढ़ ही रहा है। तो देख लीजिए हमारा फ़ोन पूरा ऑन हो चुका है और कैमरे वगैरह सब वर्क करे। ओके बाय बाय, अब मिलेंगे आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye bye.